हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन। तो आज के वीडियो में हम लोग क्या शुरू करने वाले हैं, तो आज के वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं आपके class 12 physics का जो चैप्टर है, chapter number 11, that is dual nature of radiation and matter. ठीक है, तो आज की वीडियो में हम देखेंगे, है ना, overview कि इस चैप्टर में बेसिकली हम पढ़ने क्या-क्या वाले हैं। ठीक है, तो मेरी बात को सुनना, dual nature of radiation and matter मतलब आपको मालूम होगा कि जो लाइट है उसके दो नेचर होते हैं, है ना, एक वेव और एक पार्टिकल नेचर। तो वेव नेचर को लेकर के हमने लास्ट चैप्टर में डिस्कशन कर लिया था, है कि नहीं। जो इंटरफेरेंस था, जो डिफ्रैक्शन था, वो लाइट के वेव नेचर की वजह से था। ठीक है, तो इस चैप्टर में बेसिकली अपन को बात करनी है लाइट के पार्टिकल नेचर को लेकर के, है कि नहीं। ठीक है, तो वो हम शुरुआत तो करेंगे, है ना, Next Video से, लेकिन अभी मैं आपको बता देता हूं कि कौन-कौन से टॉपिक्स यहां पर अपन को डील करने हैं, ठीक है, जो कि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग रहेगा। ठीक है, अभी देखिए ध्यान से, यहां पर पहले तो मैं आपको इंट्रोडक्शन दूंगा मैं, ठीक है, कि लाइट का जो पार्टिकल नेचर है, है ना, उसको लेके कुछ बातें कहूंगा, फोटॉन्स को लेके कुछ डिस्कशन करूंगा मैं इसमें। ठीक है, उसके बाद इलेक्ट्रॉन एमिशन की बात करूंगा मैं, ठीक है, कि अगर किसी मेटल सरफेस से किसी इलेक्ट्रॉन को निकालना है तो उसके लिए क्या कर सकते हैं, मतलब कौन-कौन से तरीके हैं जिससे हम इलेक्ट्रॉन को एमिट करा सकते हैं किसी भी मेटल सरफेस से, और कौन से इलेक्ट्रॉन, ऑब्वियस सी बात है फ्री इलेक्ट्रॉन्स, है ना। ठीक है, उसके बाद Hertz observation and Hallwachs and Lenard observation, मतलब बेसिकली जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है ना, वो पहली बार जो इंट्रोड्यूस किया था वो हेनरिच हर्ट्ज ने ही किया था। तो उनके क्या ऑब्जर्वेशंस थे, है ना, तो वो हम लोग वहां पर एक बार उनका जो एक्सपेरिमेंट है वो डिस्कशन करेंगे, और फिर जो हॉलवॉक एंड लिनार्ड ऑब्जर्वेशन है वो भी हम डिस्कशन करेंगे। तो ये बेसिकली एक आपका, आपका एक्सपेरिमेंट डिस्कशन होगा यहां पर। ठीक है, चलो उसके बाद हम शुरू करेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक, जो मेन टॉपिक है इस चैप्टर का, that is photo electric effect, है ना। क्या होता है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, हम उसको लेकर डिस्कशन करेंगे। यहीं पर बात करेंगे laws of photo electric effect, कुछ लॉज होते हैं, है ना, उसको लेकर डिस्कशन करेंगे। और यहीं पर बात होगी variation of photo electric current, है ना, विथ इंटेंसिटी, ठीक है, with frequency, with, with applied potential. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा आपके लिए। ठीक है, चलो उसके बाद हम बात करेंगे Einstein photo electric equation. Photo electric equation होती है एक, है ना, तो वो इक्वेशन कैसे आई, ठीक है, और उसके ऊपर बेस्ड कुछ ग्राफ्स होते हैं और उस पर कुछ न्यूमेरिकल्स होते हैं। ठीक है, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, है ना। फिर हम बात करेंगे वेव नेचर ऑफ मैटर की, ठीक है, जिसमें हम डी ब्रोगली वेव की बात करेंगे कि कोई भी पार्टिकल अगर मोशन में होता है, है ना, तो वो एक वेव पोजेस करता है, तो उसका वेवलेंथ कैसे निकालते हैं, आपको मालूम होगा लैम्डा इक्वल टू आपका एच अपॉन मोमेंटम होता है फॉर्मूला, है ना, तो उसको लेके हम यहां पर थोड़ी सी बातें करेंगे, ठीक है। एंड लास्ट में आपका आएगा एक एक्सपेरिमेंट है, डेविसन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट, वो भी हम लोग यहां पर देखेंगे, ठीक है। तो ये पूरा टॉपिक है, है ना, जिसको हम देखने वाले हैं इस चैप्टर में। छोटा चैप्टर है, ठीक है, लेकिन यहां से क्वेश्चन आना कंफर्म होता है, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है। इसमें specially photo electric effect and photo electric equation, यहां से क्वेश्चन मतलब ऑलमोस्ट 99% चांस है कि आएगा, ठीक है। चलें, तो बस Next Video रहेगा उसमें हम शुरू करेंगे इंट्रोडक्शन। तो ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल Magnet Brains डॉट कॉम पे जाना है, ठीक है, वहां या फिर उसका जो यूट्यूब, यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं, वहां पर आपको ऐसे बहुत सारे कोर्स मिलेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने एक दो टॉपिक पढ़ लिया तो फिर कोई कूपन लगाना पड़ रहा हो, पेमेंट करना पड़ रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर सारा कंटेंट बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बिल्कुल फ्री अवेलेबल है, ठीक है। तो बस अंत में यही कहूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो वो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ को शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल पाए। Thank you.